है। साकार मुरली है बाबा की। ओम शांति बाप दादा मधुबन। तारीख है तीस अगस्त 2024। शिव बाबा के महावाक्य हैं। बाबा बोले, मीठे बच्चे, तुम्हें खुशी होनी चाहिए कि दुख हरने वाला बाबा हमें सुखधाम में ले जाने आया है। हम स्वर्ग के परिजादे बनने वाले हैं। तो बाबा क्यों आया है हमें? अब बहुत हो चुका, अब दुख ही दुख है, पूरी दुनिया तमो प्रधान बन चुकी है। तो अभी बाबा हमें उस दुख से निकालने आया है, दुख से निकाल के सुखधाम में माना सतयुग में ले जाने के लिए आया है। और वहां ले जाके हम क्या बनेंगे? बाबा ले तो जा रहा है, लेकिन बना क्या रहा है? हमें परिजादे बनाने, माना प्रिंस और प्रिंसेस बना रहे हैं। इसलिए बाबा कहते हैं तुम्हें कितनी खुशी होनी चाहिए। आज का प्रश्न है, बच्चों की किस स्थिति को देखते हुए बाप को चिंता नहीं होती, क्यों? उत्तर है, कोई कोई बच्चे फर्स्ट क्लास खुशबूदार फूल हैं, कोई में जरा भी खुशबू नहीं है, कोई की अवस्था बहुत अच्छी रहती, कोई माया के तूफान से हार खा लेते। यह सब देखते हुए भी बाप को चिंता नहीं होती, क्योंकि बाप जानते हैं यह सतयुग की राजधानी स्थापन हो रही है। फिर भी बाप शिक्षा देते हैं, बच्चे जितना हो सके याद में रहो, माया के तूफानों से डरो नहीं। तो अभी बाबा को चिंता क्यों नहीं होती है? ऐसे वैरायटी बच्चों को देख के भी, कॉन्ट्रास्ट बच्चे हैं दो, एक है फर्स्ट खुशबूदार फूल है माना पूरे पूरे पुरुषार्थी, एकदम तीव्र पुरुषार्थी बच्चे हैं, और दूसरे हैं जिसमें जरा भी खुशबू नहीं माना, जरा भी वो बाबा को याद नहीं करते, ज्ञान की पढ़ाई नहीं पढ़ते, कुछ नहीं, बिल्कुल उनकी अवस्था नीचे रहती है और माया, माया के तूफानों से हार भी खा लेते हैं। तो बाबा कहते फिर भी ये सब देखते हुए भी बाप को चिंता नहीं होती, क्योंकि बाप जानते हैं ये सतयुग की राजधानी स्थापन हो रही है। तो राजधानी में तो हर कोई होता है ना, महाराजा होता है, राजा होता है, उसके, उससे भी नीचे होते हैं, प्रजा होती है, साहूकार होते हैं, गरीब होते हैं, गरीब माना दास दासियां होती है, नौकर चाकर होते हैं, तो पूरी वैरायटी की आत्माएं वहां होगी। इसलिए बाबा कहते हैं मेरे को कोई चिंता ही नहीं है, जो जैसा पुरुषार्थ करेगा उसके हिसाब से उसको पद मिलेगा। और बाबा क्यों चिंता नहीं करता है? क्योंकि बाबा किसी से अटैच नहीं है। प्यार सभी आत्माओं से करते हैं, सभी बच्चों से करते हैं, लेकिन उसमें कोई मोह, ये अटैचमेंट की रग नहीं होती है, इसलिए बाबा को कोई चिंता नहीं होती है। फिर भी बाप को ये तो होता है ना, ऊना तो रहता है, कंसर्न तो रहता है कि कम से कम बच्चे अच्छा पद पाए। इसलिए बाबा कहते हैं बच्चे जितना हो सके याद में रहो, माया के तूफानों से डरो नहीं। ओम शांति। मीठे ते मीठा बेहद का बाप मीठे मीठे बच्चों को बैठ समझाते हैं। यह तो समझते हो ना, बहुत मीठा मीठा बाप है।
फिर शिक्षा देने वाला टीचर भी बहुत मीठा मीठा है। यहाँ तुम जब बैठते हो तो यह याद होना चाहिए बहुत मीठा मीठा बाबा है। तो हम जब यहाँ बैठते हैं तो हमारी कॉन्शियसनेस क्या होनी चाहिए, अवेयरनेस ये होनी चाहिए कि हम आत्मा हैं और परमात्मा हमें पढ़ा रहा है। तो बाबा कहते हैं यहाँ जब तुम बैठते हो तो यह याद होना चाहिए बहुत मीठा मीठा बाबा है, उनसे स्वर्ग का वर्षा मिलना है। यह यहाँ तो वैश्यालय में बैठे हो, वैश्यालय माना यह पूरा भर कलयुग है, घोर अंधियारा है, इसलिए बाबा इसको वैश्यालय कहते हैं, क्योंकि पूरी दुनिया विकारों से भरी पड़ी है। इसलिए यहाँ तो वैश्यालय में बैठे हो, कितना मीठा बाप है, वह खुश, वह खुशी दिल में होनी चाहिए। बाप हमको आधा कल्प सुखधाम में ले जाने वाला है, दुख हरने वाला है। एक तो ऐसा बाबा है, फिर बाबा टीचर भी बनते हैं, हमको सारी सृष्टि का राज राज समझाते हैं जो और कोई नहीं समझा सकते। यह चक्र कैसे फिरता है, चौरासी जन्म कैसे पास होते हैं, यह सारा चपटी में बाबा कहते समझाते हैं। फिर साथ में भी ले जाएंगे, ऐसा नहीं यहाँ समझा कर पढ़ा कर हमें छोड़कर चला जाएगा, नहीं, वो आया है साथ भी ले जाएगा। यहाँ तो रहना नहीं है, सभी आत्माओं को साथ ले जाएंगे, बाकी थोड़े रोज है। कहा जाता है बहुत गई थोड़ी रही, थोड़ी में भी और थोड़ी रही। तो बाबा कहते हैं बाकी थोड़ा समय है, इसलिए जल्दी जल्दी मुझे याद करो तो तुम्हारे जन्म जन्मांतर के पापों का बोझा जो जमा है वह खलास हो। तो बाबा भी अभी हमारा इंतजार कर रहा है, बाबा कर रहा है, प्रकृति कर रही है, ब्रह्मा बाबा सूक्ष्म वतन में बैठे कर रहा है, सब हमारा इंतजार एडवांस पार्टी कर रही है। बस बाबा कहते हैं, हर कोई वो आत्माएं कहती है कि बस अभी जल्दी जल्दी बाबा को याद करो और जन्म जन्मांतर के पापों का बोझा जो जमा है वह खलास करो। भल माया की युद्ध चलती है, बाबा ने आज बहुत अच्छी तरह से प्रिपेयर किया है हमने कि भल माया की युद्ध चलती है, तुम मुझे याद करेंगे वह याद करने से हटाएगी, यह भी बाबा बता देते हैं। इसलिए कभी विचार नहीं करना, ऐसा नहीं कि हम हार के बैठ जाए। इसलिए बाबा कहते हैं कितने भी संकल्प विकल्प तूफान आए, सारी रात संकल्प संकल्पों में नींद फिट जाए तो भी डरना नहीं है, क्योंकि कोई परिस्थिति आई, ऐसी कोई भी बात आई तो संकल्प भी कितने चलते हैं हमारे, कभी-कभी तो विकल्प भी आने शुरू हो जाते हैं, कितने तूफान आते हैं। तो बाबा कहते हैं सारी रात संकल्पों में नींद फिट जाए तो भी डरना नहीं है, बहादुर रहना है। बाबा कह देते हैं यह आएंगे जरूर।
स्वप्न भी आएंगे, इन सब बातों में डरना नहीं है, क्योंकि हमारे साथ है कौन? सर्वशक्तिमान बाप है, तो हम डरे क्यों? इसलिए बाबा कहते इन सब बातों से डरना नहीं है, युद्ध का मैदान है ना, ये सब विनाश हो जाने हैं। तुम युद्ध करते हो माया को जीतने के लिए, बाकी इसमें कोई श्वास आदि बंद कर नहीं करना है। आत्मा जब शरीर में होती है तो श्वास चलता है, इसमें श्वास आदि बंद करने की, की भी को, कोशिश नहीं करनी है, क्योंकि वो क्या हो जाता है, वो सब ब्रीदिंग को रोक देना, ये वो क-, करना, वो सब, अ, हठ योग कहा जाता है। इसलिए बाबा कहते हैं हठ योग आदि में कितनी तकलीफ करते हैं। बाबा को अनुभव है, कौन? ब्रह्मा बाबा को। थोड़ा थोड़ा सीखते थे, परंतु फुर्सत भी होना। जैसे आजकल तुम, तुमको कहते हैं ज्ञान तो अच्छा है, परंतु फुर्सत कहाँ, इतने कारखाने हैं, यह है। तो बाबा कहते हैं जैसे हम किसी को ज्ञान देने जाते हैं तो सब कहते हैं ज्ञान तो अच्छा है आप लोगों का, ब्रह्मा कुमारी लोग का काम, तुम ब्रह्मा कुमारीज में बहुत अच्छा पढ़ाते हो, लेकिन हमें तो ये कारखाने हैं, ये धंधा है, ये बिजनेस है, ये जॉब है, इसलिए किसी को फुर्सत ही नहीं है। इसलिए बाबा कहते हैं ज-, ऐसे ब्रह्मा बाबा को भी हुआ होगा कि बाबा कुछ हठ योग सीखने गए थे लेकिन फुर्सत नहीं थी, क्योंकि उनका भी बहुत अच्छा डायमंड का बिजनेस चलता था। इसलिए बाबा कहते हैं तुमको बाप कहते हैं मीठे मीठे बच्चों, एक तो बाप को याद करो और चक्र याद करो, बस। क्या यह डिफिकल्ट है? तो बाबा ने ऊपर इतने सारे हमें विघ्न दिखाए कि संकल्प भी आएंगे, विकल्प भी आएंगे, परिस्थिति भी आएगी, स्वप्न भी आएंगे, मा-, तूफान आएंगे माया के, लेकिन किसी से भी डरना नहीं है, क्योंकि ये मु-, युद्ध का मैदान है। इसलिए बाबा हमें प्रिपेयर कर रहे हैं अच्छी रीति से कि साथ में कौन है वो ही हमें याद रखना है। इसलिए बाप कहते हैं सिर्फ इतना करो, बाप को याद करो और चक्र याद करो, बस। क्या यह डिफिकल्ट है? सतयुग त्रेता में इन्हों का राज्य था, इन्हों का माना लक्ष्मी नारायण का। फिर इस्लामी, बौद्धि आदि की वृद्धि होती गई। वह अपने धर्म को भूल गए। कौन? देवी देवता धर्म वाले। अपने को देवी देवता कह न सके क्योंकि अपवित्र बन पड़े। देवता ये तो पवित्र थे, ड्रामा के प्लान अनुसार फिर वह हिंदू कहलाने लग पड़ते हैं। वास्तव में हिंदू धर्म तो है नहीं, हिंदुस्तान तो नाम बाद में पड़ा है, असली नाम है भारत। कहते हैं भारत माताओं की जय। देखो अभी बाबा क्या कहते हैं, हिंदुस्तान माता ये थोड़ी ही कहते हैं। भारत में ही इन देवताओं का राज्य था, भारत की ही महिमा करते हैं। तो बाप बच्चों को सिखला रहे हैं बाप को कैसे याद करना है। बाबा हर रोज मुरली में अलग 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 कितनी तरह की युक्तियां, अ, देते हैं, सिखाते हैं कि कैसे बाप को याद करना है। बाप आए ही है घर ले चलने के लिए। किसको? आत्माओं को। तुम जितना बाप को याद करते हो उतना तुम पवित्र बनते हो। पवित्र बन, बनते जाएंगे तो फिर सजा भी नहीं खाएंगे। अगर सजाएं खाई तो पद कम हो जाएगा। इसलिए जितना याद करेंगे उतना विकर्म विनाश होते रहेंगे। बहुत बच्चे हैं जो याद कर नहीं सकते, तंग होकर छोड़ देते हैं, युद्ध करते नहीं हैं, ऐसे भी हैं। समझा जाता है राजधानी स्थापन होनी है, नापास भी बहुत होंगे, गरीब प्रजा भी चाहिए ना। फल वहां दुख नहीं होता, परंतु गरीब और साहूकार तो हर हालत में होंगे। यह है कलयुग, यहाँ साहूकार व गरीब दोनों दुख भोगते हैं, वहां दोनों सुखी रहते हैं, परंतु गरीब साहूकार की भासना तो रहेगी ना, तो डिफरेंट तो पता चलेगा ना कि प्रजा में जाएंगे, दास दासी बनेंगे, नौकर चाकर बनेंगे, तो अंदर से थोड़ा फील तो होगा ना कि देखो हम इतनी ऊंच पद नहीं पा सके। उनको याद नहीं होगा देवी देवताओं के कि क्यों नहीं पाए, लेकिन इतना बाबा कहते हैं, लेकिन भासना तो होती है ना गरीब साहूकार की, क्योंकि जो साहूकार होते हैं वो बड़े बड़े घरों में रहते हैं, बंगले में, महल में रहते हैं। तो बाबा कहते हैं लेकिन क्या हो रहा है इधर? बाबा कहते हैं कुछ बच्चे, ये सारा झमेला क्यों होता है? क्योंकि बाबा की याद में नहीं रहते हैं। और एक ही सॉल्यूशन है, जितना हम बाबा की याद में रहेंगे उतना विकर्म विनाश होंगे, तो हमें सजाएं भी कम खानी पड़ेगी धर्मराज की कोर्ट में जब फाइनल खड़े रहेंगे तब। तो बाबा कहते हैं और उस वक्त जो सजा खानी पड़ी तो नापास भी होंगे, पद भी कम हो जाएगा। तो वहां तो जाएंगे, सतयुग त्रेता में तो जाएंगे, लेकिन गरीब बनकर जाएंगे। तो बाबा कहते हैं, लेकिन बाबा डिफरेंस भी बताते हैं कि देखो वहां गरीब होते तो उनको दुख नहीं होता है, यहाँ तो क्या होता है, बाबा कहते हैं कि यहाँ गरीब भी दुखी, साहूकार भी दुखी। तो बाबा कहते हैं कि यह है कलयुग, यहाँ साहूकार व गरीब दोनों दुख भोगते हैं, वहां दोनों सुखी रहते हैं, परंतु गरीब साहूकार की वासना तो रहेगी, दुख का नाम नहीं होगा, बाकी नंबरवार तो होते ही हैं। कोई रोग नहीं, आयु भी बड़ी होती है। कहाँ? सतयुग में। इस दुख धाम को भूल जाते हैं। सतयुग में तुमको दुख याद भी नहीं होगा, क्योंकि वहां नामो निशान नहीं है दुख का। दुख धाम और सुख धाम की याद अभी बाप दिलाते हैं। तो अगर डिफरेंस देखना है तो यही एक जगह है अभी, जब हम देख सकते हैं कि हम कितने दुख में लोग रहते हैं यहाँ, और सुख में, सुख धाम में बाबा हमको लेके जा रहा है, इसलिए डिफरेंशिएट अभी हमें देख सकते हैं इधर।
पूरा डिफरेंस। मनुष्य कहते हैं स्वर्ग था, परंतु कब था, कैसे था, कुछ नहीं जानते। लाखों वर्ष की बात तो कोई कोई को भी याद आ न सके। बाप कहते हैं कल तुमको सुख था, कल फिर होगा, पास्ट एंड फ्यूचर। कल तुमको सुख था, कल फिर होगा। तो यहाँ बैठ फूलों को देखते कौन? बाबा। यह अच्छा फूल है, फूल माना जो बच्चे अच्छा पुरुषार्थ कर रहे, अच्छी सेवा कर रहे, अच्छी धारणा करते हैं, अच्छी याद में रहते बाबा के, वो होते हैं अच्छे फूल। तो बाबा कहते हैं यह अच्छा फूल है, यह इस प्रकार की मेहनत करते हैं, यह स्थैर्यम नहीं है, स्थैर्यम माना स्टेडी नहीं है, यह पत्थर बुद्धि है। तो देखो बा, बाबा अलग अलग कैटेगरी के बच्चों के बच्चों को देखते हैं। बाप को कोई बात की चिंता नहीं रहती। बाबा कहते चाहे वो अच्छी मेहनत करते हैं, चाहे स्थैर्यम नहीं है, माना कभी ऊंचा पुरुषार्थ, कभी एकदम डाउन और डल, कोई तो पत्थर बुद्धि, ज्ञान ही समझ में नहीं आता। तो बाबा कहते बाप को कोई भी बात की चिंता नहीं रहती। हाँ, समझते हैं बच्चे जल्दी पढ़कर साहूकार हो जाए, पढ़ाना भी है बाबा कहते हैं, लेकिन मैं पढ़ाना छोड़ नहीं देता हूँ। बाबा पढ़ाता रहता है, अंत तक पढ़ाएगा, लेकिन अंदर से शुभ भावना तो होती है ना बाबा को भी कि मेरे बच्चे पढ़कर अच्छे साहूकार हो जाएं। बच्चे तो बने हैं, परंतु जल्दी पढ़कर होशियार हो, और वह भी कहाँ तक पढ़ते और पढ़ाते हैं, कैसे फूल हैं, यह बाप बैठ देखते हैं, क्योंकि यह है चैतन्य फूलों का बगीचा। फूलों को देखते भी कितनी खुशी होती है। बच्चे खुद भी समझते हैं बाबा स्वर्ग का वर्षा देते हैं। बाप को याद करते रहेंगे तो पाप कटते जाएंगे, नहीं तो सजा खाकर फिर पद पाएंगे। उसको कहा जाता है मानी और मोचरा। माना बहुत सारी पनिशमेंट्स, और पनिशमेंट्स के बाद जो पद मिलता है वो एकदम नीचे का वाला पद मिलता है। तो बाबा कहते हैं बाप को ऐसा याद करो जो जन्म जन्मांतर के पाप कट जाए। चक्र को जानना भी है, चक्र फिरता रहता, कब कब बंद नहीं होता, जू मिसल चलता रहता है। जू माना वो लाइस कहते हैं ना, जो हेयर में होती है छोटी छोटी, तो वो बालों में होती है। तो बाबा कहते हैं जू मिसल चलता रहता है, जू सबसे आहिस्ते चलती है। यह बेहद का ड्रामा भी बहुत आहिस्ते चलता है, टिक टिक होती रहती है। पांच हजार वर्ष में सेकंड्स मिनट कितने होते हैं वह हिसाब भी बच्चों ने निकाल कर भेजा है। लेकिन बाबा कहते हैं ज्यादा डिटेल में नहीं जाना है। कई मुरलियों में बाबा ने कहा है कि ये सब सेकंड्स मिनट्स ये सब निकालते रहते हैं, टाइम वेस्ट होता है। उससे ज्यादा अच्छा है बाप को याद करो, अपने को आत्मा समझो और बाप को याद करो, मन मना भव, तो कम से कम इतने जन्मों के किए हुए पाप तो कट जाएंगे और पद भी अच्छा मिलेगा, सजा भी नहीं खानी पड़ेगी। तो बाबा कहते हैं फिर भी कुछ बच्चों को शौक होता है तो निकालते रहते हैं ये सब हिसाब।
लाखों वर्षों की बात होती तो कोई भी हिसाब निकाल न सके। यहाँ बाप और बच्चे बैठे हैं। बाबा एक एक को बैठ देखते हैं। यह बाबा को कितना याद करते हैं, कितना ज्ञान उठाया है, औरों को कितना समझाते हैं। है बहुत सहज, सिर्फ बाप का परिचय दो। बे बेज बैज बैज तो बच्चों के पास है ही। बोलो यह है शिव बाबा, तो हम बैज तो पहनते हैं ना बाबा का, तो बाबा कहते हैं वो भी बहुत बड़ी सर्विस करता है। तो बाबा कहते हैं बोलो यह है शिव बाबा। काशी में जाओ तो भी शिव बाबा शिव बाबा कह याद करते, रड्डी मारते हैं। तुम हो सालिग्राम, तो जो कोई भी बाबा के बच्चे बैज पहनते हैं ना, तो उनसे बहुत अच्छी सेवा कर सकते हैं। तो बाबा कहते हैं आत्मा बिल्कुल छोटा सितारा है, उसमें कितना पार्ट भरा हुआ है। आत्मा घटती बढ़ती नहीं, विनाश नहीं होती। आत्मा तो अविनाशी है, उसमें ड्रामा का पार्ट भरा हुआ है। हीरा सबसे मजबूत होता है, उस जैसा सख्त पत्थर कोई होता नहीं। जोहरी लोग जानते हैं। आत्मा का विचार करो कितनी छोटी है, उनमें कितना पार्ट भरा हुआ है, जो कभी भी घिसता नहीं है। दूसरी आत्मा होती नहीं। इस दुनिया में ऐसा कोई मनुष्य नहीं जिसको हम बाप, टीचर, सतगुरु कहे, क्योंकि ये एक ही हमारा बाबा है, भगवान है, जो बाप का भी रोल निभाता है, टीचर का भी at the same time role निभाता है, और सदगुरु बन के सबको, दुनिया की हर एक आत्मा को सदगति भी देगा। तो लौकिक में क्या हो सकता है, बाप टीचर हो सकता है प्रोफेशनली और बच्चे को पढ़ा सकता है, लेकिन कभी भी सदगुरु तो वो बन ही नहीं सकता। दुनिया में कोई नहीं बन सकते सिवाय एक बाबा ही अपना सदगुरु है। तो बाबा कहते हैं यह एक बेहद का बाप है, शिक्षक है, सबको शिक्षा देते हैं। कौन सी शिक्षा देते हैं? मन मना भव, अपने को आत्मा समझो और बाबा को याद करो। तुमको भी कहते हैं कि कोई धर्म वाले मिले उनको कहो अल्लाह को याद करते हो ना। आत्माएं सब भाई भाई हैं। अब बाप शिक्षा देते हैं कि माँ में कम याद करो तो विकर्म विनाश होंगे। माँ में कम, मुझ एकम को याद करो, माना एक शिव परमात्मा को याद करो तो विकर्म विनाश होंगे। बाप ही पतित पावन है। यह किसने कहा? आत्मा ने। मनुष्य भल गाते हैं परंतु अर्थ नहीं समझते हैं। बाप कहते हैं तुम सब सीताएं हो। सीताएं माना आत्माएं। मैं हूं राम माना परम आत्मा। सब भक्तों का सदगतिदाता मैं हूं। सबकी सदगति कर देते हैं।
बाकी सब मुक्तिधाम में चले जाते हैं। सतयुग में दूसरा धर्म कोई होता नहीं, सिर्फ हम ही होते हैं, क्योंकि हम ही बाप से वर्षा लेते हैं। यहाँ तो देखो कितने ढेर के ढेर मंदिर हैं, कितनी बड़ी दुनिया है, क्या क्या चीजें हैं। वहां यह कुछ भी नहीं होगा, सिर्फ भारत ही होगा। यह रेल आदि भी नहीं होगी। तो बाबा अभी हमें सतयुग का नजारा दिखा रहा है, हमें सब कुछ विजुअलाइज करना है। जैसे जैसे एक मुरली का एक एक सेंटेंस आता है वैसे हमें विजुअलाइज करना है कि बाबा कहते हैं यह कितनी बड़ी दुनिया है, क्या क्या चीजें हैं यहाँ। वहां कुछ, यह कुछ भी नहीं होगा, सिर्फ भारत ही होगा। माना ये सब अलग अलग जो देश है वो कोई नहीं होगा। यह रेल आदि भी नहीं होगी, यह सब खत्म हो जाएंगे। वहां रेल की दरकार ही नहीं। छोटा शहर होगा, रेल तो चाहिए दूर दूर गांव में जाने के लिए। बाबा रिफ्रेश कर रहे हैं, भिन्न भिन्न पॉइंट समझाते रहते हैं बच्चों के लिए। यहाँ बैठे हो, बुद्धि में सारा ज्ञान है, तो ये सारा हमें ज्ञान है अभी। जैसे परम पिता परमात्मा में सारा ज्ञान भरा हुआ है, तो बाबा कहते हैं हमें वही ज्ञान अभी भर रहा है जो परम पिता परमात्मा में है, जो तुमको बाबा कहते हैं समझाते रहते हैं। ऊंच ते ऊंच शांति धाम में रहने वाला शांति का सागर बाप है। हम आत्माएं भी सब वहां स्वीट होम में रहने वाली है। शांति के लिए मनुष्य कितना माथा मारते हैं। साधु लोग भी कहते हैं मन को शांति कैसे मिले, क्या क्या युक्ति रचते हैं। गाया जाता है आत्मा तो मन बुद्धि सहित है, उनका स्वधर्म है ही शांत, मुख ही नहीं, कर्मेंद्रिया ही नहीं, तो जरूर शांति ही होगी। क्योंकि जब आत्मा शरीर में प्रवेश करती है और तभी आत्मा का सारा प्रॉब्लम शुरू होता है, क्योंकि जैसे शरीर में प्रवेश किया सारी कर्मेंद्रियां चंचल होती है और सब कर्मेंद्रियों से विकर्म करती रहती है। इसलिए बाबा कहते हैं कर्मेंद्रिया ही नहीं तो जरूर शांति ही होगी। कहाँ? जब आ, हम आत्मिक स्वरूप में रहते हैं और बाबा क्या कहते हैं, जितना हम परम धाम में जाके परम धाम में बाबा से मिलते हैं तो बाकी यहाँ साधु लोग कितना भी चाहे युक्ति रचे, लेकिन शांति कैसे मिले आज तक किसी को पता ही नहीं चला। तो बाबा कहते हैं हम आत्माओं का निवास स्थान है स्वीट होम, जहां बिल्कुल शांति रहती है, परम धाम, निर्वाण धाम।
तो बाबा कहते हैं फिर वहां से पहले हम आते हैं सुखधाम में। तो शांति धाम से कहाँ जाते हैं? सीधा परमधाम से सुखधाम में, अपने पार्ट अनुसार। अभी तो इस दुखधाम से ट्रांसफर होते हैं सुखधाम में। बाप पावन बना रहे हैं। कितनी बड़ी दुनिया है, इतने जंगल आदि कुछ भी वहां नहीं होंगे, इतनी पहाड़ियां आदि कुछ नहीं होंगी। तो बाबा कहते हैं ना जंगल फॉरेस्ट होंगे, ना माउंटेन्स होंगे, पहाड़ियां। वहां क्या होगा? सिर्फ हमारी राजधानी होगी। जैसे स्वर्ग का छोटा सा मॉडल बनाते हैं, मिनिएचर वर्ल्ड बनाते हैं ना, तो बाबा कहते हैं जैसे स्वर्ग का छोटा सा मॉडल बनाते हैं वैसे छोटा सा स्वर्ग होगा। क्या होना है? वंडर देखो कितनी बड़ी सृष्टि है, यहाँ तो सब आपस में लड़ते रहते हैं, फिर इतनी सारी दुनिया खत्म हो जाएगी, बाकी हमारा राज्य रहेगा। इतना सब कुछ खत्म हो, यह सब कहाँ जाएंगे? क्योंकि इतने सारी जो एक्सपेंशन है पूरी ये धरती पर, तो बाबा कहते हैं वो कहाँ जाएंगे? समुद्र धरती आदि में चले जाएंगे, इनका नाम निशान भी नहीं रहेगा। समुद्र में जो चीज जाती है वह अंदर ही खत्म हो जाती है। तो ये सब कुछ होने वाला है। तो बाबा सारा हमें अभी इंफॉर्मेशन दे रहा है बेसिकली कि इतना सब है तो जाएगा कहाँ? तो समुद्र धरती आदि में चले जाएंगे। जो, जो भी कुछ ऊपर अभी दिखाई दे रहा है सब नीचे, इनका नाम निशान भी नहीं रहेगा। समुद्र में जो चीज जाती है वह अंदर ही खत्म हो जाती है। सागर हप कर लेता है, तत्व तत्व में मिट्टी मिट्टी में मिल जाती है। फिर दुनिया ही सतो प्रधान होती है। उस समय कहा जाता है नई सतो प्रधान प्रकृति। तुम्हारी वहां नेचुरल ब्यूटी रहती है। लिपस्टिक आदि कुछ भी नहीं लगाते, तो तुम बच्चों को खुश होना चाहिए, तुम स्वर्ग के परिजादे बनते हो। तो देखो बाबा ने पूरा नजारा बता दिया। आज की मुरली में था या कल की मुरली में था? कल की मुरली में था शायद, कि वहां आयु भी, बूढ़े लोग भी इतने ही खूबसूरत ही होंगे। वहां ना चेहरे पे रिंकल्स होगी, ना बदसूरत होंगे, कुछ नहीं। बुढ़ापे में भी वहां इतनी नेचुरल ब्यूटी रहती है। तो बाबा कहते हैं यहाँ तो कितना मेकअप करते हैं, कितना आर्टिफिशियल दिखाते हैं अपने आप को खूबसूरत बनाने के लिए। तो बाबा कहते हैं तो तुम बच्चों को खुश होना चा-, खुश होना, ज्ञान स्नान नहीं करेंगे, नो सॉरी, तो तुम बच्चों को खुश होना चाहिए, तुम स्वर्ग के परिजादे बनते हो।
ज्ञान स्नान नहीं करेंगे तो तुम देवता बनेंगे नहीं। तो हर रोज ये मुरली पढ़नी ही है। अगर इस क्लास में ये टाइम में अगर बाई चांस मिस हो जाती हो किसी भी कारण सर, तो नेक्स्ट डे यही मुरली चलती है सुबह हर एक सेंटर में। तो कोई भी सेंटर से जुड़ के, चाहे पर्सनली जाके सुनो या जाके जूम से सुनो, कैसे भी सुनो, लेकिन कभी भी मुरली मिस नहीं करनी है। बाबा कहते हैं ज्ञान स्नान नहीं करेंगे तो तुम देवता बनेंगे नहीं, और कोई उपाय है नहीं। बाप तो है सदा खूबसूरत, तुम आत्माएं सावरी बन गई हो। क्यों हम बन गए हैं? क्योंकि हम जन्म आफ्टर जन्म लेते हैं, बर्थ और रीबर्थ में आते हैं। और बाप तो सदा खूबसूरत, बिकॉज जन्म मरण के चक्र से परे है बाबा। माशुक तो बड़ा सुंदर मुसाफिर है जो आकर तुमको सुंदर बनाते हैं। कौन है हमारा माशुक? शिव बाबा। बाप कहते हैं मैंने इसमें प्रवेश किया है, किसमें? ब्रह्मातन में। मैं तो कभी सावरा नहीं बनता हूँ, तुम सावरे से सुंदर बनते हो। सदा सुंदर तो एक ही मुसाफिर है। कौन है? हमारा शिव बाबा। यह बाबा सावरा और सुंदर बनते हैं। कौन? ब्रह्मा बाबा। वो सावरा भी बनता है अपने आखिर जन्म, इतने जन्म ले ले के बाद, और बाद में सुंदर भी बनते हैं सतयुग में। तो इसलिए बाबा कहते तुम सबको सुंदर बनाकर साथ में ले जाते हैं। कौन? शिव बाबा। तुम बच्चों को सुंदर बन, फिर और सबको सुंदर बनाना है। बाप तो श्याम सुंदर बनते नहीं, गीता में भूल कर दी है, जो बाप के बदले श्री कृष्ण का नाम डाल दिया है। इसको ही कहा जाता है एक भूल। One and only mistake is एक भूल। सारे विश्व को सुंदर बनाने वाला शिव बाबा, उनके बदले जो स्वर्ग का पहला नंबर सुंदर बनता है उनका नाम डाल दिया है। यह कोई समझते थोड़ी है। माना शिव बाबा को निकाल उन लोगों ने शास्त्रों में कृष्ण का नाम डाल दिया है, जो एक्चुअली स्वर्ग का पहला नंबर सुंदर माना प्रिंस बनता है। तो बाबा कहते वह कोई समझते थोड़ी है, भारत फिर सुंदर बनने का है। वह तो समझते हैं चालीस हजार वर्ष बाद स्वर्ग बनेगा, और तुम बताते हो सारा कल्प ही पांच हजार वर्ष का है। तो बाप आत्माओं से बात करते हैं, कहते हैं मैं आधा कल्प का माशुक हूँ, तुम मुझे पुकारते आए हो, हे पतित पावन आओ, आकर हम आत्माओं आशिकों को पावन बनाओ। तो बाबा क्या कहते हैं कि बाप आत्माओं से बात करते हैं, और बाबा कहते मैं आधा कल्प का माशुक हूँ। बाबा आधा कल्प का माशुक कैसे हुआ? क्योंकि द्वापर से भक्ति शुरू हुई, तो द्वापर और कलयुग दोनों मिला के हुआ आधा कल्प, ढाई हजार साल। तो तब से द्वापर से हमने भक्ति शुरू की। भक्ति शुरू की तो क्या किया? पुकारना चालू किया, हे पतित पावन आओ, आकर हम आत्माओं को, आशिकों को पावन बनाओ। तो उनकी मत पर चलना चाहिए। तो बाबा क्या है? आधा कल्प का माशुक। तो तो बाबा बाबा क्या है? हम कौन है? सब आशिक है। बाबा के पीछे हम भागते हैं। कितने हमने पुकारा है बाबा को। तो बाबा कहते हैं अब मैं आया हूँ, उनकी मत पर चलना चाहिए, मेहनत करनी चाहिए। बाबा ऐसे नहीं कहते कि तुम धंधा आदि नहीं करो, नहीं, वह सब कुछ करना है। गृहस्थ व्यवहार में रहते, बाल बच्चों आदि को संभालते, सिर्फ अपने को आत्मा समझ मुझ मुझे याद करो, क्योंकि मैं पतित पावन हूँ। बच्चों की संभाल भल करो, बाकी अभी और बच्चे पैदा नहीं करो, नहीं तो वह याद आते रहेंगे। अटैचमेंट इन सब के होते हुए भी इनको भूल जाना है। तो जो अभी भी जिसको बाल बच्चे हैं, बाबा कहते हैं ड्यूटी करो, घर बार छोड़कर नहीं भागना है, बच्चे सबकी संभाल करो, लेकिन मन और बुद्धि की अटैचमेंट, मन की बुद्धि जोड़ के रखनी है शिव बाबा के साथ। इसलिए बाबा कहते हैं जो तुम देखते हो ये सब खत्म हो जाने वाले हैं, शरीर खत्म हो जाएगा। बाप बाप की याद से आत्मा पवित्र बन जाएगी तो फिर शरीर भी नया मिलेगा। यह है बेहद का संन्यास। माना रहना घर में ही है, सब ड्यूटी भी निभानी है, लेकिन मन और बुद्धि से उपराम, किसी से अटैचमेंट नहीं। तो इसको कहते हैं यह है बेहद का संन्यास। तो और पवित्र भी बनना है। बाप नया घर बनाते हैं तो फिर पुराने घर से दिल हट जाती है। स्वर्ग में क्या नहीं होगा, अपार सुख है। स्वर्ग तो यहाँ होता है। दिलवाड़ा मंदिर भी पूरा यादगार है, यहाँ होता है। माना जब हम पूरे पवित्र बन जाएंगे, पावन बन जाएंगे, प्रकृति भी पावन, सब कुछ पावन, तब स्वर्ग यही होता है। तो उसका एग्जाम्पल बाबा कहते हैं दिलवाड़ा मंदिर में उसकी यादगार है। उस मंदिर में जो भी मधुबन गए वहां देखा होगा कि उस मंदिर में दिखाया है नीचे तपस्या कर रहे हैं, फिर स्वर्ग कहाँ दिखावे, वह फिर छत में रख दिया है, क्योंकि नीचे तो दिखाया है ब्रह्मा कुमार और ब्रह्मा कुमारी बैठे नीचे बैठे तपस्या कर रहे हैं, माना इस संगम युग में। और फिर वहां जगह नहीं होगी तो उन लोगों ने उसके पिलर में ऊपर छत में स्वर्ग रख दिया है, माना स्वर्ग दिखाया है, प्रिंट किया हुआ है। तो बाबा कहते हैं नीचे राजयोग की तपस्या कर रहे हैं, ऊपर राज्य पद खड़ा है। तो इसमें ये भी देखना चाहिए, ऊपर राजयोग माना हम नीचे अभी यहाँ राजयोग की तपस्या कर रहे हैं और हम आत्माओं की कला ऊपर जा रही है, ऊपर चढ़ रही है, हम चढ़ती कला में है, उड़ती कला में। तो बाबा कहते हैं इसलिए हमारा राज्य पद ऊपर खड़ा है। कितना अच्छा मंदिर है, ऊपर है अचल घर, सोने की मूर्तियां। तो वो बाबा वो सब सारा डिस्क्रिप्शन लिख बता रहे हैं हमको कि दिलवाड़ा मंदिर का। उनसे ऊपर है फिर गुरु शिखर, गुरु सबसे ऊपर बैठा है, ऊंचते ऊंचे सतगुरु। तो वो किसका है? यहाँ सारा यादगार है शिव बाबा का। तो क्योंकि गुरु शिखर माना सबसे ऊंचे ते ऊंचा सदगुरु। फिर बीच में दिखाया है स्वर्ग, तो यह दिलवाड़ा मंदिर पूरा यादगार है। राजयोग तुम सीखते हो, फिर स्वर्ग यहाँ होगा। देवते देवताएं यहाँ थे ना, परंतु उनके लिए पावन दुनिया अब बन रही है। अच्छा, मीठे मीठे शिकिल दे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते, और हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। शुक्रिया बाबा, thank you बाबा। dharna के लिए मुख्य सार है, पहली पॉइंट है, इन आंखों से सब कुछ देखते हुए इसे भूलने का अभ्यास करना है। पुराने घर से, दुनिया से दिल हटा लेनी है, नए घर को याद करना है। दूसरी पॉइंट है, ज्ञान स्नान कर, माना मुरलिया पढ़कर ज्ञान स्नान कर सुंदर परिजादा बनना है। अपने आप में ट्रांसफॉर्मेशन करना है, संस्कार परिवर्तन करना है। जैसे बाप सुंदर गोरा मुसाफिर है, ऐसे उनकी याद से आत्मा को सावरे से गोरा बनाना है। Maya की युद्ध से डरना नहीं है, विजयी बनकर दिखाना है। आज का वरदान है, महादानी बन फ्राक दिली से खुशी का खजाना बांटने वाले मास्टर रहम दिल भव। महादानी बन फ्राक दिली माना जनरस हार्ट, फ्राक दिली जनरसली खुशी से खजा खुशी का खजाना बांटने वाले मास्टर रहम दिल भव। बाबा ने विस्तार से समझाया है। लोग अल्पकाल की माना टेम्पररी, अल्पकाल की खुशी प्राप्त करने के लिए कितना समय व धन खर्च करते हैं, फिर भी सच्ची खुशी नहीं मिलती। ऐसे आवश्यकता के समय आप आत्माओं को महादानी बन फ्राक दिली से खुशी का दान देना है। इसके लिए रहम दिल का गुण इमर्ज करो।
क्योंकि रहम दिल का गुण भी हमारा क्या है, ओरिजिनल आत्मा का संस्कार है। इसलिए बाबा कहते रहम दिल का गुण इमर्ज करो। आपके जड़ चित्र वरदान दे रहे हैं तो आप भी चैतन्य में मानी, माना हम अभी चैतन्य में रहम दिल बन बांटते जाओ, क्योंकि परवश आत्माएं हैं, क्योंकि आत्मा अभी पूरे कंप्लीटली परवश है। कभी ये नहीं सोचो कि ये तो सुनने वाले ही नहीं हैं। आप रहम दिल बन देते जाओ, आपकी शुभ भावना उन्हों को फल अवश्य देगी। तो देखो कितनी आत्माएं थोड़ी, कितनी कम समय के अल्पकाल माना टेम्पररी खुशी के लिए भी कितना समय और धन खर्चा करते हैं, लेकिन बाबा कहते हैं उनको वहां से कुछ नहीं मिलता है। तो हमें ही महादानी बनकर, जेनरस हार्ट बनकर, उन रहम दिल बनकर उनको बस खुशियां देनी है, बांटते जाना है। तो आज का स्लोगन है, योग की शक्ति द्वारा हर कर्मेंद्रियों को ऑर्डर में चलाने वाले ही स्वराज्य अधिकारी है। तो बाबा की योग की शक्ति हम में होंगी तो ही हम कर्मेंद्रियों को शीतल बना सकेंगे, ऑर्डर में चला सकेंगे। तो योग की शक्ति द्वारा हर कर्मेंद्रिय को ऑर्डर में चलाने वाले ही स्वराज्य अधिकारी है। माना अपने आप पर ही हम राज्य कर सकते हैं। तो जो स्वराज्य अधिकारी होता है वही विश्व राज्य अधिकारी भी बन सकता है। अच्छा, तो बाबा की मुरली पूरी होती है।